जय श्री कृष्णा, राधे राधे। तरक्की के रास्ते खोलते हैं, रोजाना करें ये तीस काम, घर में आती है खुशहाली। कई बार लाख कोशिश के बाद भी घर में बरकत नहीं होती है। अधिक मेहनत करने के बाद भी सफलता हासिल नहीं होती है और ना ही धन की बढ़ोतरी होती है। jyotish Shastra के अनुसार घर में कई बार नकारात्मक ऊर्जा अधिक होने के या फिर देवी देवताओं पितरों का आशीर्वाद न होने के कारण भी शारीरिक, मानसिक, आर्थिक और पारिवारिक समस्याओं का सामना करना पड़ता है। कई बार तो बनते बनते काम बिगड़ने लगते हैं। ऐसे में आप चाहें तो इन उपायों के अपना सकते हैं। vastu Shastra के अनुसार इन उपायों को अपनाने से व्यक्ति के घर से सकारात्मक ऊर्जा का प्रभाव बढ़ता जाता है। इसके साथ ही सुख, समृद्धि, धन संपदा की प्राप्ति होती है। आइए जानते हैं कि बरकत लाने के लिए रोजाना कौन से पांच काम जरूर करना चाहिए। लेकिन उससे पहले अगर आप भी चाहते हैं कि माता रानी का आशीर्वाद आप पर बना रहे तो इस वीडियो का एक लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट बॉक्स में जय माता दी जरूर लिखें। नंबर वन, भोजन की थाली को हमेशा पाटन, चटाई, चौकी या टेबल पर सम्मान के साथ रखें। नंबर टू, खाने की थाली को कभी भी एक हाथ से ना पकड़े। ऐसा करने से खाना प्रेत योग में चला जाता है। नंबर थ्री, भोजन करने के बाद थाली में ही हाथ ना धोएं। नंबर फोर, कभी भी ब्रह्म मुहूर्त या संध्या काल को झाड़ू नहीं लगाना चाहिए। नंबर फाइव, झाड़ू को ऐसी जगह रखें जहां किसी अतिथि की नजर ना पहुंचे। झाड़ू की पलंग के नीचे ना रखें। नंबर सिक्स, घर की स्त्री का सम्मान करें। नंबर सेवन, दक्षिण दिशा में पैर करके ना सोएं। नंबर एट, शर्ट और पैंट की जेब फटी हो तो उसे ठीक करा लें। नंबर नाइन, बटुए या रुपये को पैंट की पीछे वाली जेब में ना रखें। नंबर टेन, किसी भी प्रकार का नशा ना करें। नंबर इलेवन, झूठ बोलते रहने से बरकत घर से जाती रहती है। नंबर ट्वेल्व, दांत को अच्छे से साफ कर चमकदार बनाए रखें। नंबर थर्टीन, घर में कहीं गंदगी फैलाने का कार्य ना करें। नंबर फोर्टीन, नाखून और बाल बढ़ाकर ना रखें।
नंबर फिफ्टीन, अमावस्या के दिन घर की सफाई का नियम बनाएं। नंबर सिक्सटीन, रोज जब भी घर में पोछा लगाएं तो पानी में थोड़ी सी हल्दी जरूर मिलाएं। नंबर सेवेंटीन, घर के अंदर नकली फूल या पेड़ पौधे ना रखें। नंबर एटीन, किचन में रात के जूठे बर्तन रखने से धन का नुकसान होता है। जूठे बर्तन साफ करके सोएं। नंबर नाइनटीन, अग्निकोण या दक्षिण पूर्व दिशा में रोजाना शाम को कपूर जलाएं से धन की वृद्धि होती है। नंबर ट्वेंटी, तिजोरी में परफ्यूम ना रखें। ट्वेंटी वन, प्रत्येक पूर्णिमा के दिन दहलीज पर हल्दी से स्वास्तिक बनाएं। नंबर ट्वेंटी टू, घर में वर्ष में दो बार कोई भी पूजा या हवन जरूर करवाएं। नंबर ट्वेंटी थ्री, किचन में कभी भी नमक खत्म ना होने दें। नंबर ट्वेंटी फोर, खाते समय जोर जोर से आवाज या बातचीत ना करें। नंबर ट्वेंटी फाइव, बैठे बैठे स्वयं ना हिले हुए पैरों को ना हिलाएं। नंबर ट्वेंटी सिक्स, पैर घसीट कर चप्पल जूतों से आवाज ना करें। ऐसा करने से घर की सुख समृद्धि चली जाती है। नंबर ट्वेंटी सेवन, नहाते समय एक पैर से दूसरे पैर को कदापि ना रगड़े। नंबर ट्वेंटी एट, खाना खाकर थाली में हाथ ना धोएं, इससे अन्न धन की हानि होती है। नंबर ट्वेंटी नाइन, घर में चिल्लाकर एक दूसरे से बात ना करें। नंबर थर्टी, नाखून को मुंह से ना काटें। नंबर थर्टी वन, जूठे हाथों को अपने सिर में बालों में ना लगाएं। नंबर थर्टी टू, दरवाजे पर आए किसी भिखारी या ब्राह्मण को खाली हाथ ना जाने दें। नंबर थर्टी थ्री, घर में चप्पल जूतों को एक निश्चित स्थान पर रखें, इधर उधर बिखेर कर ना रखें।